सबसे पहले देखते हैं आज की बीस बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के मुरैना में एक चुनावी जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने विरोधी दलों पर हमला बोला। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में यूपी की आठ लोकसभा सीटों पर होगा मतदान। इस चरण में गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, अमरोहा, मेरठ, बागपत, बुलंदशहर, अलीगढ़ और मथुरा लोकसभा सीट के लिए होगा मतदान। और लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के मतदान के लिए पोलिंग पार्टी आज मतदान केंद्रों और मतदेय स्थलों के लिए हुई रवाना। मतदान कर्मियों को गर्मी से बचाव के लिए दी गई है सामग्री। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लखीमपुर खीरी में की जनसभा। कहा, भारत के जो धार्मिक स्थल हैं, हमारी जो सनातन संस्कृति है उसका भी विकास किया जाना चाहिए, लेकिन कांग्रेस की सरकार ने कभी भी उसकी चिंता नहीं की। मैनपुरी से सांसद डिंपल यादव ने उन्नाव लोकसभा क्षेत्र से सपा प्रत्याशी अनु टंडन के नामांकन जुलूस में शामिल होकर उनके समर्थन में वोट की अपील की। कन्नौज लोकसभा सीट से अब सपा मुखिया अखिलेश यादव लड़ रहे हैं चुनाव। आज कन्नौज सीट पर सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने दाखिल किया अपना नामांकन। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण के नामांकन पत्र दाखिल करने का आज अंतिम दिन। इस चरण में नौ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में छियानवे सीटों पर चुनाव होगा। इस चरण का मतदान तेरह मई को होगा। कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए एक और सूची जारी कर दी है। इस सूची में तेलंगाना की करीमनगर, हैदराबाद और खम्म सीट के लिए नामों की घोषणा की। पार्टी ने हैदराबाद से वलीउल्लाह समीर को टिकट दिया है। और बी एस पी ने लोकसभा चुनाव के लिए अपनी सातवीं सूची में तीन उम्मीदवारों के नाम घोषित किए हैं। बी एस पी ने भीम राजभर सलेमपुर से, भदोही से इरफान अहमद, हमीरपुर से निर्दोष कुमार दीक्षित को टिकट दिया है। और सुप्रीम कोर्ट में ई वी एम के जरिए डाले गए सभी वोट का वी वी पैट के साथ मिलान करने के अनुरोध वाली याचिकाओं पर सुनवाई हुई, जिसके बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रखा। आप सांसद संजय सिंह ने कहा कि दिल्ली की जनता जेल का जवाब वोट से देने जा रही है। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ जनता के मन में गुस्सा है, रोष है। भाजपा के वरिष्ठ नेता केशव प्रसाद मौर्य ने आज कन्नौज में भाजपा प्रत्याशी सुब्रत पाठक के समर्थन में आयोजित नामांकन सभा को संबोधित किया। भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में वोट करने की अपील की।
भाजपा के वरिष्ठ नेता ब्रजेश पाठक ने आज उन्नाव के रामलीला ग्राउंड में भाजपा प्रत्याशी साक्षी जी महाराज के समर्थन में आयोजित नामांकन सभा को किया संबोधित। और इटावा में भाजपा प्रत्याशी रामशंकर कठेरिया की पत्नी चुनावी मैदान में उतरी। मृदुला कठेरिया ने इटावा लोकसभा सीट से किया नामांकन, निर्दलीय लड़ेंगी चुनाव। जनपद बांदा में आयोजित भाजपा के बूथ सम्मेलन में भाजपा के वरिष्ठ नेता स्वतंत्र देव सिंह हुए शामिल। लोकसभा चुनाव में भाजपा के प्रचंड बहुमत से जीत का किया दावा, कहा भाजपा को विकास के नाम पर मिलेगा वोट। फर्रुखाबाद में बसपा प्रत्याशी क्रांति पांडे और इंडिया गठबंधन की ओर सपा प्रत्याशी डॉक्टर नवल किशोर मौर्य और कुछ अन्य दलों के प्रत्याशियों ने किया नामांकन दाखिल। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में होने वाले मतदान को शांतिपूर्वक, भयमुक्त और निष्पक्ष संपन्न कराने के लिए मथुरा में पैरामिलिट्री फोर्स, केंद्रीय पुलिस और सिविल पुलिस ने किया flag march. C M Yogi Adityanath को सोशल मीडिया पर धमकी देने वाले आरोपी शमीम उर्फ बबुल के खिलाफ प्रयागराज के गंगानगर के नवाबगंज थाने में I P C की धारा पाँच सौ छह और I T act की धारा छियासठ के तहत मामला दर्ज। उत्तर प्रदेश के बत्तीस जिलों में हीट वेव चलने की मौसम विज्ञान विभाग ने जारी की चेतावनी। हीट वेव के साथ चलेगी धूल भरी हवाएं। ललितपुर जिले के मड़वारी गांव में शादी समारोह से लौट रही बारातियों से भरी बस पलटी। हादसे में करीब बीस लोग घायल, तीन लोगों की हालत गंभीर।